तो हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत आपका हमारे ई लर्निंग प्लेटफॉर्म Muft Shiksha पे। आज की वीडियो में हम करने जा रहे हैं Class10 का Chapter3, जिसका नाम है pair of linear equation in two variables. इसमें हम करेंगे कि Linear Equation को सॉल्व कैसे किया जाता है एलिमिनेशन मेथड से, एलिमिनेशन मेथड कैसे यूज किया जाता है और वर्ड प्रॉब्लम्स कैसे किए जाते हैं। तो चलिए इस वीडियो में देखते हैं कि एलिमिनेशन मेथड कैसे यूज किया जाता है, वर्ड प्रॉब्लम्स को कैसे सॉल्व किया जाता है, क्योंकि सबसे बड़ी दिक्कत वर्ड प्रॉब्लम्स होती है। तो इस वीडियो में इजीली कैसे सॉल्व करेंगे उसके बारे में आप जान लेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों आपके सामने क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है एक्सरसाइज 3.3 का। तो देखिए आपको क्या बोला गया है, आपको बोला गया है कि दो इक्वेशन दी गई है, उसे एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व करना है। तो इसे दोनों मेथड से सॉल्व करना है, एलिमिनेशन मेथड से और सब्स्टिट्यूशन मेथड से। तो पिछले वीडियो में हमने सब्स्टिट्यूशन मेथड को कवर किया था, तो इस वीडियो में उस मेथड को नहीं करेंगे, हम नया मेथड सीखेंगे जिसका नाम है एलिमिनेशन मेथड। तो आपको इंट्रोडक्शन पार्ट में बताया गया था कि एलिमिनेशन मेथड क्या होता है और कैसे यूज किया जाता है। तो चलिए आपके सामने दो इक्वेशन है, उसे कैसे सॉल्व किया जाएगा एलिमिनेशन मेथड से वो देखते हैं। आपको दिया गया है x plus, x plus y equal to five और सेकंड इक्वेशन है two x, two x minus three y equal to four. तो दोस्तों आपको जैसे नाम से ही पता चल रहा होगा कि एलिमिनेशन मेथड है, वैल्यूज को एलिमिनेट करना है। मतलब हमें करना क्या होता है इस मेथड में कि कोफिशिएंट, x का कोफिशिएंट है y का कोफिशिएंट, तो उन्हें इक्वेशन में सेम करना होता है। और अगर इक्वेशन कोफिशिएंट सेम हो जाता है तो इक्वेशन को एलिमिनेट कर देते हैं इस मेथड से। तो देखिए जैसे यहाँ पे x के कोफिशिएंट क्या है 1 है और यहाँ पे x का कोफिशिएंट 2 है, यहाँ पे y का कोफिशिएंट 1 है और यहाँ पे y का कोफिशिएंट माइनस थ्री है। तो हमें किसी भी एक, किसी भी एक वेरिएबल की कोफिशिएंट को सेम करना होता है। तो चलिए अगर मैं इस फर्स्ट इक्वेशन को 3 से मल्टीप्लाई कर दूं तो y का कोफिशिएंट दोनों इक्वेशन में सेम हो जाएगा। जैसे देखिए आपको मिल जाएगा यहाँ पे three x plus three y equal to five into three fifteen, तो यहाँ पे लिखेंगे 15। और ये आपका सेकंड इक्वेशन था two x minus three y equal to four. तो ये आपका फर्स्ट इक्वेशन था, ये सेकंड इक्वेशन। तो चलिए इन दोनों को सॉल्व करते हैं। ये जो दो इक्वेशन है हमारे पास, इसे माइनस करेंगे आपस में। तो माइनस करने के लिए फ्रेंड्स साइन चेंज करना होता है। ये टू एक्स प्लस का है तो ये माइनस हो जाएगा, ये थ्री वाई माइनस का है तो यहाँ पे प्लस हो जाएगा, और ये फोर प्लस का है तो ये माइनस हो जाएगा। तो आपको दिख रहा होगा फ्रेंड्स यहाँ पे हम प्लस करेंगे। प्लस करने का एक रीजन हमारे पास, क्योंकि अगर हम प्लस करते हैं इन इक्वेशन को दोनों को, तो यहाँ पे प्लस का थ्री वाई है और यहाँ पे माइनस का थ्री वाई है, तो वो कैंसिल आउट हो जाएगा। और प्लस करने में साइन चेंज नहीं किया जाता, तो प्लस करेंगे तो ये कैंसिल हो जाएगा और थ्री एक्स और टू एक्स हो जाएगा five x equals to fifteen plus four हो जाएगा नाइनटीन। तो x की वैल्यू आ जाएगी नाइनटीन अपॉन फाइव। इसी प्रकार से y की वैल्यू निकालते हैं। तो चलिए आपको फर्स्ट इक्वेशन और सेकंड इक्वेशन किसी भी एक इक्वेशन में x की वैल्यू पुट करनी है और y की वैल्यू फाइंड करनी है। तो देखिए जैसे हमारे पास फर्स्ट इक्वेशन है x plus y equal to five और हमें पता है x की वैल्यू, x की वैल्यू है nineteen upon five plus y equal to five. तो y की वैल्यू निकालने के लिए फाइव में से नाइनटीन अपॉन फाइव माइनस कर देंगे, एलसीएम लेंगे तो एलसीएम आ गया फाइव, ये आ जाएगा ट्वेंटी फाइव माइनस नाइनटीन, तो ये आ जाएगा आपका सिक्स अपॉन फाइव। तो हमने x और y की वैल्यू निकाल ली, x की वैल्यू आई हमारी y नाइनटीन अपॉन फाइव और y की वैल्यू आ गई हमारी सिक्स अपॉन फाइव। तो इस प्रकार से हम एलिमिनेशन मेथड को यूज करके इक्वेशन को सॉल्व करते हैं और जो वेरिएबल्स हैं उनके आंसर निकालते हैं, वेरिएबल्स के वैल्यू निकालते हैं। तो चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं और देखते हैं उसका सॉल्यूशन। तो आपके सामने अगला क्वेश्चन है three x plus four y equal to ten और two x minus two y equal to two. तो चलिए इसे सॉल्व करते हैं और निकालते हैं इसका सॉल्यूशन। तो पहला इक्वेशन आपके पास है three x plus four y equal to ten और सेकंड इक्वेशन आपके पास है two x minus two y equal to two. तो दोस्तों आपको दिख रहा होगा, मैंने पहले क्वेश्चन में ही बताया था आपको कि किसी भी वेरिएबल का एक कॉन्स्ट, जो कांस्टेंट टर्म होती है, कोफिशिएंट होता है, उसे सेम करना होता है। तो आपको दिख रहा होगा यहाँ पे y का कोफिशिएंट फोर है और यहाँ y का कोफिशिएंट टू है। तो अगर मैं टू से नीचे वाली इक्वेशन को मल्टीप्लाई कर दूं तो दोनों का कोफिशिएंट सेम हो जाएगा। तो चलिए करते हैं सॉल्व और निकालते हैं सॉल्यूशन। टू से इंटू करेंगे तो नई इक्वेशन जो आएगी four x minus four y equal to four, और ऊपर की इक्वेशन दी गई थी हमें equation first three x plus four y equal to ten. तो फ्रेंड्स इसे अब हम प्लस कर देंगे जिससे y y cancel हो जाएगा और हमें मिल जाएगी x की वैल्यू। तो चलिए प्लस करते हैं, प्लस करने पे ये कैंसिल आउट हो गया, फोर और थ्री सेवन एक्स हो गया ये, और ये आ गया फोर्टीन। तो x की वैल्यू आ गई यहाँ पे आपकी टू। तो y की वैल्यू निकालने के लिए इक्वेशन में पुट करेंगे x की वैल्यू और y की वैल्यू निकालेंगे। तो आपके पास फर्स्ट इक्वेशन क्या थी, three x plus four y equal to ten तो दोस्तों हम करेंगे x की जगह दो पुट, तो यहाँ दो पुट कर दिया, four y equal to ten, तो ये हो गया six plus four y equal to ten. Ten में से सिक्स को माइनस करेंगे तो फोर वाई वाई की वैल्यू जो मिलेगी वो फोर मिलेगी, तो y की वैल्यू जो आ गई वन के इक्वल। तो ये मिल गया हमें y और ये मिल गया हमें x। इस प्रकार से हम एलिमिनेशन मेथड का यूज करते हैं और निकालते हैं ऐसे क्वेश्चनों का सॉल्यूशन। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ और देखते हैं उसका सॉल्यूशन। अगला क्वेश्चन आपके पास है three x minus five y minus four और nine x equal to two y plus seven. तो पहले इस इक्वेशन को अरेंज करना पड़ेगा और फिर हम इसके कोफिशिएंट को सेम करके एलिमिनेट करेंगे वैल्यूज को। तो चलिए लिखते हैं इक्वेशन। तो यहाँ पे आपको दिया गया है three x minus five y minus four है तो इक्वल टू किस साइड से आएगा तो प्लस का फोर हो जाएगा। तो ये आ गया हमारा इक्वेशन फर्स्ट। इक्वेशन सेकंड दिया गया है nine x equal to two y plus seven. तो अगर टू वाई का साइड चेंज करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा nine x minus two y equal to seven. तो ये आ गया हमारा सेकंड इक्वेशन। अब हमें x के कोफिशिएंट दिख रहा होगा कि x के कोफिशिएंट सेम कर सकते हैं। अगर ऊपर वाले ऊपर वाले इक्वेशन में थ्री से इंटू करें तो जो x कोफिशिएंट है यहाँ भी नाइन आ जाएगा, यहाँ पे भी नाइन आ जाएगा, जिससे हम एलिमिनेट कर सकते हैं। तो चलिए ऊपर वाले इक्वेशन को हम थ्री से इंटू कर देते हैं और निकालते हैं सॉल्यूशन। तो ऊपर वाले इक्वेशन को अगर हम थ्री से इंटू करेंगे तो नई इक्वेशन जो मिलेगी nine x minus fifteen y equal to twelve, और नीचे वाली इक्वेशन हमें सेकंड इक्वेशन पता है nine x minus two y equal to seven. तो फ्रेंड्स इसे इस वाले इक्वेशन में से इस वाले इक्वेशन में से इस वाले इक्वेशन को माइनस करना पड़ेगा। माइनस करेंगे तो ऊपर प्लस का नाइन एक्स होगा, नीचे माइनस का नाइन एक्स होगा, तो कट जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा और y की वैल्यू मिल जाएगी हमें। तो चलिए करते हैं माइनस। माइनस के लिए हमें साइन चेंज करना होता है। ये नाइन एक्स प्लस का है तो ये माइनस हो जाएगा, ये माइनस का टू आई तो प्लस का टू आई, ये सेवन प्लस का है तो माइनस हो जाएगा। तो ये कैंसिल हो गया। यहाँ पे हमें मिलेगा थर्टीन वाई और यहाँ पे हमें मिलेगा, यहाँ पे क्या मिलेगा फ्रेंड्स, फाइव। तो y की वैल्यू आ गई हमारी माइनस फाइव अपॉन थर्टीन। तो चलिए हम x की वैल्यू निकालते हैं इक्वेशन में पुट करके। हमें दिया गया था nine x equal to two y plus seven. तो फ्रेंड्स हम y की वैल्यू पुट करते हैं तो x की वैल्यू मिल जाएगी हमें। तो यहाँ लिखते हैं टू और y की जगह लिखते हैं minus five upon thirteen plus seven.
तो ये आ गया नाइन एक्स, टू से इंटू क्या तो ये आ गया ten upon thirteen plus seven. LCM लेंगे तो एलसीएम आ जाएगा थर्टीन और यहाँ आ जाएगा माइनस टेन प्लस। फ्रेंड्स अगर थर्टीन को सेवन से इंटू करते हैं तो क्या आता है, चलिए देख लेते हैं। सेवन से इंटू कर दिया तो सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, सेवन नाइन्टी वन, तो यहाँ पे लिख देंगे नाइन्टी वन। नाइन्टी वन में से टेन अगर माइनस कर देंगे हम तो ये आ जाएगा हमें एटी वन मिलेगा, थर्टीन, और ये नाइन से कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ नाइन बचेगा। तो x की वैल्यू आ गई हमारे पास नाइन अपॉन थर्टीन। तो हमने इजीली फाइंड कर लिया x की वैल्यू और y की वैल्यू। चले अगले क्वेश्चन को देखते हैं और देखते हैं उसका सॉल्यूशन। तो अगला क्वेश्चन आपके सामने कुछ इस टाइप से है, दिया गया है x upon two plus two y upon three minus का वन और x minus y upon three equal to three. तो इसको आपको सॉल्व करना है। तो पहले इसे नॉर्मल इक्वेशन में कन्वर्ट करेंगे क्योंकि ये फ्रैक्शन में दिया गया है। तो चलिए नॉर्मल इक्वेशन में इसे कन्वर्ट करते हैं और निकालते हैं इसका सॉल्यूशन। तो पहला इक्वेशन इस प्रकार से है, हम लेते हैं इसका एलसीएम, टू और थ्री का एलसीएम सिक्स होता है, यहाँ पे आ जाएगा three x plus four y, यहाँ पे आ जाएगा माइनस वन। तो करते हैं हम इसे सॉल्व, क्रॉस इंटू करेंगे तो यहाँ आ जाएगा three x plus four y equal to minus six. तो ये आ गया इक्वेशन फर्स्ट। इक्वेशन सेकंड को भी कन्वर्ट करते हैं इसी प्रकार से, आपको दिया गया है x minus y upon three equal to three, इसके नीचे कुछ नहीं है, वन, एलसीएम आया वन और थ्री का थ्री, यहाँ पे आ जाएगा three x minus y equal to three, इसके नीचे कुछ नहीं है, वन, क्रॉस इंटू करेंगे तो हमें मिल जाएगा three x minus y equal to nine. ये हो गई इक्वेशन सेकंड। अब देखते हैं फ्रेंड्स हम कोफिशिएंट सेम करना है या नहीं। आपको दिख रहा होगा कि x कोफिशिएंट दोनों में सेम है, यहाँ पे थ्री एक्स है, यहाँ पे थ्री एक्स है, तो मैं किसी से मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट इक्वेशन को सॉल्व कर सकते हैं। जैसे यहाँ लिखेंगे three x plus four y equal to minus six और यहाँ लिखेंगे three x minus y equal to nine. Friends अब इक्वेशन को माइनस करते हैं तो माइनस करने पर साइन चेंज हो जाएगा, प्लस का माइनस, माइनस का प्लस, प्लस का माइनस, तो ये कैंसिल हो जाएगा। फोर वाई और प्लस का वाई तो हो जाएगा ये फाइव वाई, और माइनस का नाइन और माइनस का सिक्स हो जाएगा माइनस का फिफ्टीन। तो वाई की वैल्यू जो आएगी आपकी वो माइनस थ्री आ जाएगी। इसी प्रकार से x की वैल्यू निकालेंगे इस इक्वेशन में पुट करके, तो यहाँ पे आ जाएगा थ्री एक्स माइनस वाई और y माइनस का थ्री है तो यहाँ पे प्लस का थ्री आ जाएगा, इक्वल में nine, three x नाइन में से थ्री माइनस करेंगे तो सिक्स आ जाएगा, तो x की वैल्यू आ गई टू, तो x की वैल्यू टू आ गई, y की वैल्यू माइनस थ्री आ गई और हमें यही सॉल्व करना था। तो हमने बहुत ही इजी तरीके से सॉल्व कर लिया। फ्रैक्शन वाले क्वेश्चन को भी इसी प्रकार से सॉल्व किया जाता है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ और देखते हैं उसका सॉल्यूशन। अगला क्वेश्चन आपको वर्ड प्रॉब्लम दिया गया है। क्वेश्चन नंबर टू में बोला गया है कि आपको पहले इक्वेशन बनानी है। आपको एक वर्ड प्रॉब्लम दिया गया है, आपको लैंग्वेज लिखी गई है, लैंग्वेज को समझना है, पढ़ना है और इक्वेशन क्रिएट करना है। इक्वेशन बन जाए तो उसे सॉल्व करना है और फिर निकालनी है एक्स वाई की वैल्यू। तो आपके सामने क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, सेकंड का फर्स्ट पार्ट, जिसमें बोला गया है कि एक फ्रैक्शन है, उस फ्रैक्शन के अगर एक फ्रैक्शन है, फ्रैक्शन के ऊपर वाले में से एक्स एक माइनस कर देंगे और नीचे वाले में एक प्लस कर देंगे तो जो फ्रैक्शन है वो वन बन जाती है। अगर उसी फ्रैक्शन में हम वन ऐड कर दें नीचे वाली वैल्यूज में तो फ्रैक्शन जो होगी वो वन से माइनस हो जाएगी। तो आपको बताना है कि वो फ्रैक्शन क्या होगी। तो फ्रैक्शन निकालते हैं। चलिए, आपको पता है कि जो हमें फाइंड करना होता है, मैंने आपको बताया था कि जो हमें फाइंड करना होता है उसी को हम लेट करते हैं। तो चलिए लेट करते हैं। यहाँ पे लिखेंगे let fraction equal to x upon y. अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, क्वेश्चन में क्या बोला गया है देखते हैं। क्वेश्चन बोला गया है if we add one to the numerator and subtract one from the denominator. Okay, तो अगर x में बोला गया है कि वन ऐड कर दिया जाए, ओके फ्रेंड्स, बोला गया ऐड कर दिया जाए वन, तो x में वन ऐड कर दिया और नीचे वन सब्ट्रैक्ट कर दिया जाए, तो वन सब्ट्रैक्ट कर दिया हमने y में से, तो फ्रैक्शन जो बन जाता है वो वन बन जाता है। ओके फ्रेंड्स, ये हो गई इक्वेशन फर्स्ट। इसे सॉल्व करते हैं क्रॉस इंटू करके और निकालते हैं अपनी फाइनल इक्वेशन। तो ये कुछ इस प्रकार से आएगी। तो हम अगर x y की वैल्यू निकालें तो x minus y equal to minus two, ये आ गई फर्स्ट इक्वेशन। अब सेकंड इक्वेशन क्रिएट करते हैं यहाँ से। It becomes if we only add one of the denominator. Okay, तो डिनोमिनेटर में वन ऐड किया जाए तो क्या बन जाता है, तो फ्रेंड्स देखते हैं इसका सॉल्यूशन। इसको करने के लिए हमें क्वेश्चन दोबारा पढ़ना पड़ेगा। If we add one, तो फ्रेंड्स सेकंड कंडीशन के लिए आपको क्वेश्चन दिया गया है ये कि आपको फ्रैक्शन निकालना है। It become if we only add one, one हमने ऐड कर दिया, उसके आगे की कंडीशन कहाँ है फ्रेंड्स? ये जो क्वेश्चन है आपके सामने, ये क्वेश्चन अधूरा है, क्वेश्चन पूरा नहीं लिखा गया है, इसको हम लास्ट में डिस्कस करते हैं। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन करते हैं। आपको क्वेश्चन नंबर सेकंड में निकालना है कि फाइव ईयर एगो आपको दिया गया है दो फ्रेंड्स नूरी और सोनू। नूरी और सोनू की जो एज निकालनी है, तो आपको कैसे निकालनी है प्रेजेंट एज, चलिए करते हैं। आपको बोला गया कि फाइव ईयर एगो, एगो का मतलब क्या होता है फ्रेंड्स? एगो का मतलब होता है पहले, पांच साल पहले जो नूरी की जो एज थी वो तीन गुनी थी सोनू की एज की, और दस साल बाद बोला गया है कि दस साल बाद जो है वो नूरी की एज जो है दो गुनी हो जाएगी सोनू की एज से। तो आपको बताना है कि नूरी और सोनू की प्रेजेंट एज कितनी है, कितने साल के हैं वो। तो लेट कर लेते हैं, चलिए सॉल्व करते हैं। Let present age of Noori, उसको हमने x मान लिया और फिर यहाँ पे करेंगे let present age of Sonu, यहाँ पे y मान लिया। तो आपको बोला गया पांच साल पहले, तो यहाँ लिखेंगे अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन पांच साल पहले मतलब x में से फाइव माइनस करेंगे और y में से फाइव को माइनस करेंगे। पांच साल पहले जो है नूरी जो है तीन गुनी हो जाती है सोनू की एज का, तो नूरी की एज ये रही और सोनू की एज ये रही, तो ये इक्वल कब होगा, जब हम सोनू को तीन गुना कर देंगे। ओके फ्रेंड, सोनू की एज अगर x होगी तो नूरी की एज जो होगी थ्री एक्स होगी, अगर सोनू की एज दस साल होगी तो नूरी की एज जो है तीस साल होगी, आपको क्वेश्चन में बोला गया। तो इससे हमें मिलेगा इक्वेशन फर्स्ट, यहाँ पे हम सॉल्व करते हैं ब्रैकेट को और निकालते हैं सॉल्यूशन। तो आपको मिल जाएगा x minus three y equal to minus ten. Okay friends, ये हो गया इक्वेशन फर्स्ट। इक्वेशन सेकंड निकालते हैं हम। आपको बोला है कि दस साल बाद, दस साल बाद मतलब प्लस टेन कर देंगे x में और y में भी प्लस टेन कर देंगे। कितनी गुना हो जाती है ये, कित, कितने गुना दिया है फ्रेंड्स, ट्वाइस हो जाता है, दो गुना हो जाता है। तो ये दो गुना करेंगे और इक्वल हो जाएगा। तो x plus ten equal to two y plus twenty. तो यहाँ पे लिखेंगे x minus two y twenty minus ten, तो ये आ जाएगा x minus two y equal to ten. ये आ गई हमारी सेकेंड इक्वेशन। अब इन दो इक्वेशन को सॉल्व करेंगे एलिमिनेशन मेथड से और देखेंगे कि नूरी की एज कितनी है और सोनू की एज कितनी है। तो आपको दिख रहा होगा कि कोफिशिएंट जो है x का वो दोनों में सेम है, तो हमारा आंसर जो है वो इजीली आ जाएगा। पहला इक्वेशन ये है और दूसरा इक्वेशन है x minus two y equal to ten. तो चलिए माइनस करते हैं, माइनस करेंगे तो ये माइनस हो जाएगा प्लस का, और ये जो माइनस का था वो प्लस हो जाएगा, ये प्लस का है तो माइनस हो जाएगा, ये कैंसिल हो गया। यहाँ पे मिलेगा हमें माइनस का y, यहाँ मिलेगा माइनस का ट्वेंटी, माइनस से माइनस कट गया, y की वैल्यू जो है वो ट्वेंटी के इक्वल है। तो हम इस इक्वेशन में किसी भी इन दोनों इक्वेशन में से एक इक्वेशन में y की वैल्यू रखेंगे और x की वैल्यू निकालेंगे। Y है ट्वेंटी, तो थ्री से ट्वेंटी को इंटू करेंगे और माइनस टेन है इक्वल, तो ये आ जाएगा sixty equal to minus ten, तो ये आ जाएगा आपका x equal to fifty. Okay friends, क्योंकि जब ये सिक्सटी है माइनस का तो इस साइड जाएगा तो प्लस का सिक्सटी हो जाएगा, प्लस का सिक्सटी माइनस टेन तो माइनस का प्लस का फिफ्टी आ जाएगा। तो x की वैल्यू आ गई फिफ्टी और y की जो है वो ट्वेंटी आ गई। तो जो प्रेजेंट एज होगा, जो उनकी प्रेजेंट एज होगी वो पचास साल और बीस साल होगी। तो इस प्रकार से हम वर्ड प्रॉब्लम का इक्वेशन बनाते हैं, इक्वेशन क्रिएट करते हैं और फिर उसे सॉल्व करते हैं एलिमिनेशन मेथड से। तो उम्मीद है आपको इतना समझ में आया होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ और करते हैं उसका सॉल्यूशन। तो आपको दिया गया है कि the sum of digit. तो फ्रेंड्स आपको दिया गया है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इस क्वेश्चन में आपको बताना है कि दो अंकों की एक संख्या दी गई है, उन संख्याओं का योग अगर दिया गया हो आपको और उन संख्याओं को इंटरचेंज कर दिया जाए और फिर उसे मल्टीप्लाई कर दिया जाए किसी नंबर से, तो आपको बताना है कि वो नंबर कौन सा होगा। तो चलिए देखते हैं कैसे सॉल्व किया जाता है इस नंबर को। तो पहले तो हम लेट कर लेते हैं, लेट यूनिट डिजिट या फिर वंस भी लिख सकते हैं। एक्स कर लिया और टेंस प्लेस पे y कर लिया। तो हमें दिया गया है कि दो डिजिट के कोई नंबर है जिसका सम जो है वो नाइन है। तो according to question x plus y equal to nine, दो अंकों की कोई संख्या है, उन अंकों को जोड़ दिया जाए तो नाइन आता है। तो हमें इक्वेशन नंबर फर्स्ट मिल गई फर्स्ट लाइन से, यहाँ पे आपको बोला गया था। तो इसी प्रकार से अगला इक्वेशन बनाते हैं। आपको बोला गया कि nine times this number is twice of the number obtained by the reversely order of the digit. तो फ्रेंड्स आपको बोला गया है हमारा जो इक्वेशन, हमारा जो नंबर बनेगा वो x plus ten y बनेगा, क्योंकि यूनिट डिजिट पे x है और जो y है वो टेंस प्लेस पे है, इसलिए तो आपको बोला गया है कि अगर इस नंबर को नाइन से इंटू कर दिया जाए और इसके ऑर्डर को रिवर्स कर दिया जाए, मतलब टेंस की प्लेस पे एक्स आ जाए और वंस की प्लेस पे y आ जाए, मतलब टेन एक्स प्लस वाई कर दिया जाए, इसे उल्टा कर दिया जाए तो ये दो गुना हो जाएगा और दोनों इक्वल हो जाएगा। तो इस कंडीशन में हम ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा nine x plus ninety y equal to twenty x plus two y. तो अगर फ्रेंड्स हम इस नाइन एक्स को इस साइड ले आएंगे तो twenty x minus nine x हो जाएगा और इस नाइन्टी वाई में से हम इस टू वाई को माइनस करेंगे तो आ जाएगा eighty eight y equal to eleven x और ये कैंसिल आउट हो जाएगा तो एट आ जाएगा, तो x की वैल्यू आ गई eight y. Okay friends, x की वैल्यू एट वाई आ गई। इसे ऐसे भी लिख सकते हैं हम x minus eight y equal to zero. तो ये आ गई हमारी सेकंड इक्वेशन। देखते हैं फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन को सॉल्व करके। फर्स्ट इक्वेशन थी हमारी x plus y equal to nine और सेकंड इक्वेशन आई है हमारी x minus eight y equal to zero. तो चलिए फ्रेंड्स इसे सॉल्व करते हैं। साइन चेंज करेंगे तो प्लस का माइनस हो जाएगा, माइनस का प्लस हो जाएगा, प्लस का माइनस हो जाएगा, तो ये कैंसिल हो जाएगा। एट एक्स एट वाई और वाई हो जाता है nine y equal to nine, तो वाई की जो वैल्यू आएगी वो वन आ जाएगी। तो हम x की वैल्यू निकालें तो x की वैल्यू जो है वो कितनी हो जाएगी, एट। तो फ्रेंड्स x की जगह एट लिखेंगे और y की जगह वन लिखेंगे तो हमारा नंबर कौन सा होगा फ्रेंड्स, यूनिट प्लेस पे क्या था, यूनिट प्लेस पे वन था और टेन प्लेस पे वन था, तो ये नंबर जो बनेगा हमारा वो 18 बनेगा, क्योंकि यूनिट प्लेस पे हमारा 8 आ गया और 10 प्लेस पे आ गया हमारा 1, जो कि एक्स वाई के फॉर्म में था। तो जो नंबर बनेगा हमारा 81 बनेगा। मतलब 81 ऐसा नंबर है जिसके डिजिट का जो सम करेंगे 8 प्लस 1 करेंगे तो 9 हो जाता है। और अगर इसके डिजिट को पलट दिया जाए और उसको 9 से इंटू किया जाए तो जो उसका सॉल्यूशन आएगा वो इक्वल आएगा रिवर्स करने के बाद, तो आपका नंबर जो है वो 18 होता है। ओके फ्रेंड्स, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ और करते हैं उसका सॉल्यूशन। तो अगला क्वेश्चन बोला गया है कि मीना जो है एक बैंक में विड्रॉ करती है 2000 रुपए। ओके फ्रेंड्स, 2000 रुपए मीना विड्रॉ करती है एक बैंक से और वो कैशियर से बोलती है 50 रुपए के और 100 रुपए के नोट्स देने के लिए। मीना जाती है बैंक में और 2000 रुपए निकालती है, कैशियर से बोलती है बस मुझे 50 और 200 के नोट चाहिए, नहीं 100 के नोट चाहिए। तो मीना को 25 नोट दिए जाते हैं। तो आपको बताना है कि 50 के नोट कितने दिए गए हैं और 100 के नोट कितने दिए गए हैं। तो चलिए सॉल्व करते हैं। आपको बताया गया था कि जो निकालना होता है हमें, जो फाइंड करना होता है उसे ही हम लेट करते हैं। तो चलिए लेट करते हैं हम। Let 50 rupees note notes, let यहाँ पे लिखना था number, number of. Okay friends, यहाँ पे लिखेंगे let number of 100 rupees notes, तो यहाँ पे लिखेंगे y और करेंगे according to question solve. According to question क्या बोला गया है कि आपको टोटल जो नोट दिए गए हैं वो 25 है, मतलब x 50 के नोट कितने दिए गए हैं और जो 100 के नोट है वो कितने हैं, उन दोनों को सम करेंगे तो वो आ जाएगा आपका 25। तो क्वेश्चन में पहले से बता दिया गया कि x प्लस वाई जो होगा वो 25 होगा। तो ये आ गया हमारा इक्वेशन फर्स्ट। इक्वेशन सेकंड के लिए बोला गया कि 50 के नोट और 100 के नोट को मिला के 2000 रुपए हो रहे हैं। तो 50 के नोट कितने हमारे x हैं, तो यहाँ पे आ जाएगा 50x और 100 के नोट कितने हैं y, तो यहाँ पे आ जाएगा 100y इक्वल टू 2000 रुपए। तो चलिए फ्रेंड्स कॉमन लेते हैं हम। कॉमन क्या आ जाएगा, 50 आ जाएगा। 50 कॉमन लेंगे तो यहाँ बचेगा x plus two y equal to 2000।
ये 0 से 0 कैंसिल हो जाएगा, 5 से 20 को काटेंगे तो यहाँ जाएगा 4। तो दूसरी इक्वेशन आई हमारी x plus two y equal to four, यहाँ आ गई सेकेंड इक्वेशन। अब आपको दिख रहा होगा कि फर्स्ट इक्वेशन में x का, x का कोफिशिएंट और सेकंड इक्वेशन में x का कोफिशिएंट जो है सेम है। तो यहाँ पे लिखेंगे हम x plus y equal to twenty five और यहाँ लिखेंगे x plus two y equal to four और करेंगे इस इक्वेशन को माइनस। तो माइनस कर देते हैं, प्लस का माइनस हो गया, प्लस का माइनस हो गया, प्लस का माइनस हो गया, ये हो गया कैंसिल। यहाँ पे टू वाई में से y को माइनस करेंगे तो माइनस का y हो जाएगा क्योंकि माइनस का टू वाई भरा था। ओके फ्रेंड्स, और ट्वेंटी फाइव में से ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव में से फोर को माइनस किया था ट्वेंटी वन आ गया, तो y जो आया तो माइनस का ट्वेंटी वन आया। दो मिनट फ्रेंड्स, क्या हमने कुछ गलत किया है? एक बार फिर से चेक करते हैं। पचास के नोट को x माना, सौ के नोट को y माना, x plus y twenty five है, पचास x प्लस सौ y दो हज़ार, तो पचास दूनी सौ, x प्लस टू वाई, और ये जीरो से जीरो काट दिया, पाँच चौक बीस, तो x plus two y equal to four, तो ये आ गया x प्लस वाई बराबर twenty five, x plus two y equal to four, y की वैल्यू आ गई इक्कीस, तो x की वैल्यू आ जाएगी फोर, तो x की वैल्यू आ जाएगी फोर क्योंकि x प्लस वाई बराबर ट्वेंटी फाइव है। फ्रेंड्स ये जो नेगेटिव, नेगेटिव साइन आ रहा है y के साथ, ट्वेंटी वन नेगेटिव में आ रहा है, नेगेटिव साइन को रिजेक्ट करेंगे, बस हम ट्वेंटी वन प्लस का लेंगे क्योंकि हमें नोटों की संख्या दी गई है, नोटों की संख्या कभी माइनस में नहीं आती। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये नेगेटिव साइन इग्नोर करेंगे हम। तो जो हमारा पचास का नोट है वो चार है और जो सौ के नोट है वो ट्वेंटी वन है, क्योंकि दोनों का सम क्या है ट्वेंटी फाइव, जो कि क्वेश्चन में पहले से बताया गया है हमें। ओके फ्रेंड्स, तो हमने निकाल लिया मीना के पास जो नोट्स होंगे वो चार नोट्स होंगे पचास के और सौ के जो होंगे इक्कीस नोट होंगे। तो इसी प्रकार से क्वेश्चन के सॉल्यूशन किए जाते हैं। तो चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं और देखते हैं उसका सॉल्यूशन। तो बोला गया आपको क्वेश्चन में कि एक लाइब्रेरी है, उसमें कुछ फिक्स चार्जेस हैं और कुछ एक्स्ट्रा दिनों के चार्जेस हैं। तो पढ़ते हैं क्वेश्चन। आपको बोला गया है एक लाइब्रेरी में फिक्स चार्जेस है और कुछ एडिशनल चार्जेस हैं, एडिशनल चार्जेस। ओके, तो आपको तीन दिनों के लिए फिक्स चार्ज है और सरी-, सरिता जो है सत्ताईस रुपये पे कर रही है बुक्स के लिए, जो कि सेवन दिन के लिए ले रही है। सात दिनों के लिए कोई बुक ले रही है सरिता और सत्ताईस रुपये पे कर रही है।
सुसी जो है वो पाँच दिनों के लिए कोई बुक ले रही है और वो पे कर रही है ट्वेंटी वन रुपीज़। तो आपको बताना है कि फिक्स चार्ज कितना है और एक्स्ट्रा दिनों की जो चार्ज है वो कितने हैं, पर डे के चार्ज कितने होंगे। तो चलिए, आपको पता है कि जो हमें फाइंड करना होता है वही हम लेट करते हैं। तो चलिए लेट करते हैं और करते हैं इस क्वेश्चन का solution. Let fix charge x रुपए और एक्स्ट्रा डे के लिए लिखेंगे लेट एडिशनल वाई रुपए। तो आपको बोला गया है कि जो तीन दिनों के लिए फिक्स चार्ज है, मतलब अगर सरिता सरिता जो है सात दिनों के लिए कोई बुक ले रही है तो उसमें तीन दिन तो फिक्स चार्ज है, तो एक्स हो जाएगा तीन दिनों के लिए, बचा क्या सात दिनों में से चार दिन बचे, चार दिन के लिए उसे एक्स्ट्रा पैसे देने पड़ेंगे और एक दिन के लिए एक्स्ट्रा चार्ज कितने देने हैं वाई, तो चार दिनों के लिए क्या देने होंगे चार वाई, और कितने दिए उसने सत्ताईस रुपए। तो ये आ गया इक्वेशन नंबर वन। ऐसे अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन करेंगे। आपको सुशी ने पे किया है फाइव दिनों के लिए, तीन दिनों के लिए फिक्स चार्जेस है, तो पांच में से तीन माइनस करेंगे तो दो बचेगा, तो दो दिनों के लिए एक्स्ट्रा चार्ज आएगी, एक दिनों का एक्स्ट्रा चार्ज है वाई रुपये, तो दो दिनों का दो वाई रुपये, और उसने दिया है इक्कीस रुपये, तो ये आ गई सेकंड इक्वेशन। अब फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन को सॉल्व करेंगे और एक्स वाई की वैल्यू निकालेंगे। तो x plus four y equal to twenty seven और x plus two y equal to twenty one. तो चलिए सॉल्व करते हैं इसे। साइन चेंज करेंगे तो साइन चेंज कर दिया, प्लस का माइनस, प्लस का माइनस, प्लस का माइनस, तो ये कैंसिल हो गया। यहाँ पे आएगा आपका two y equal to six, तो y की वैल्यू आ गई थ्री के बराबर। तो ऐसे ही हम इस इक्वेशन में रखेंगे और x के वैल्यू निकालेंगे। Y बराबर हमारा आ गया थ्री, तो यहाँ पे पुट करेंगे थ्री इंटू टू होता है सिक्स इक्वल टू ट्वेंटी वन, तो x की वैल्यू आ जाएगी ट्वेंटी वन माइनस सिक्स, तो ये आ जाएगा आपका फिफ्टीन, तो x की वैल्यू आ गई फिफ्टीन। मतलब फिक्स चार्जेस जो है वो तो फिफ्टीन रुपीज़ है और जो एक्स्ट्रा दिनों के लिए है वो थ्री रुपीज़ पर डे है। ओके फ्रेंड्स, तो हमने निकाल लिया कि जो फिक्स चार्जेस है लाइब्रेरी की वो कितनी है और एक्स्ट्रा दिनों के चार्ज जो है वो कितने हैं।
तो फ्रेंड्स उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। और हमारे साथ जुड़ने के लिए आप हमारी साइट www.muft.shiksha पे जा सकते हैं और हम अभी सभी प्लेटफॉर्म पे उपलब्ध हैं। आप हमसे जुड़ने के लिए इन सभी प्लेटफॉर्म पे हमें सर्च कर सकते हैं, फाइंड कर सकते हैं। और अगर हमें टैग करना हो आपको तो ये हैशटैग का यूज़ करके आप हमें टैग कर सकते हैं, कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अपने सभी तरह के डाउट्स किसी भी सब्जेक्ट के किसी भी टाइम पूछ सकते हैं, आपको क्विक रिस्पॉन्स मिलेगा। तो मिलते हैं किसी अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।